किसानों के जो लॉज हैं वो मुझे लगता है जो रिपील हो गए हैं वो फिर से लगने चाहिए। हो सकता है कंट्रोवर्शियल हो जाए, लेकिन मुझे लगता है किसानों के हितकारी लॉज वापस आने चाहिए और किसानों को खुद इसकी डिमांड करनी चाहिए, और ताकि हमारे किसान की जैसे बाकी बाकी जगहों पे समृद्धि हो रही है, हमारे किसान की समृद्धि में कोई ब्रेक ना लगे।
मैं बिल्कुल स्पष्टता से कहना चाहता हूं, ये बयान कंगना रनौत जी का व्यक्तिगत बयान है एवं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ना कंगना रनौत जी ऐसा कोई बयान देने के लिए अधिकृत हैं और ना ही उनका बयान जो पार्टी की सोच है तीन कृषि कानूनों को लेकर उसको दर्शाता है।
तो भाई हमारे तो हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनेगी तो मेरा प्रयास होगा सबसे पहले सिंघु बॉर्डर खोलेंगे ताकि आदमी कोई रुके। और किसानों को हरियाणा में जो है एमएसपी की लीगल गारंटी देंगे।
ऐसा लगता है कि BJP को हराने के लिए बाहर से नेता लाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अब BJP को BJP के लोग ही हराने पर तुल गए हैं। कंगना रनौत, उन्होंने एक बयान दिया, कल एक बयान आया और उस पर विस्तार से कल आपने हमारे चैनल पर एक डिबेट देखी होगी। लेकिन कंगना रनौत के उस बयान को लेकर के जिसमें वो कह रही थी कि तीनों कृषि कानून, जिनको किसान कहते हैं काले कानून, वो काले कानून वापस आने चाहिए, वापस लाए जाने चाहिए। ये बात कंगना रनौत की तरफ से कही गई। और अब जब ये रायता फैल गया, कांग्रेस ने उस पर अटैकिंग मोड दिखाया और हरियाणा जो कि अपने आप में कृषि प्रधान राज्य है, ज्यादातर आबादी हरियाणा की कृषि पर निर्भर, निर्भर करती है, उस हरियाणा से जहां पर सबसे ज्यादा किसान आंदोलन का असर था, BJP को कहना पड़ा कि ये कंगना रनौत का बयान है, पार्टी का बयान नहीं है, हम खंडन करते हैं। BJP ने हाथ जोड़ लिए, कंगना रनौत के आगे हाथ जोड़ लिए। ऐसा लगता है कि कंगना रनौत जानबूझ करके बयान दे रही है और आज कंगना रनौत पूरी तरीके से उनके बयान से यह साफ हो गया कि कंगना रनौत की बागडोर या तो किसी दूसरे के हाथ में है, या कंगना रनौत किसी दूसरे के कहने पर यह बयान दे रही है, या कंगना रनौत जरा सी भी समझ नहीं है राजनीति की। और वो कई बार कहते हैं कि आपने किसी गलत आदमी के हाथ में कोई ताकत पकड़ा दी या गलत आदमी के हाथ में उस तरह पकड़ा दिया तो फिर क्या होता है आपको पता है। कुछ कुछ आज BJP के साथ वही हो रहा है। BJP ने खंडन कर दिया है। BJP कह रही है कि ये उनका अपना बयान है। पहले मैं एक बार आपको उनका कल का बयान सुनाता हूं।
कल का वो बयान देखिए जिसमें कंगना रनौत कह रही थी कि हो सकता है ये विवादित हो जाए, लेकिन मैं चाहती हूं कि खुद से किसान ऐसा माहौल बनाए और वो सरकार से कहें कि कृषि कानून वापस लाए जाए। अब भला जिस तीन किसान कानूनों को लेकर के, जिनको काले कानून कहते थे, उनको वापस करवाने के लिए 700 साढ़े सात सौ किसानों को अपनी जान देनी पड़ी हो, उसको किसान वापस लाने के लिए बोलेंगे क्या? और क्या अभी ऐसा वक्त है? क्या सरकार की नीयत में ऐसा कोई बदलाव आया है? कंगना रनौत ने क्या कहा था, एक बार सुनिए।
किसानों के जो लॉज हैं वो मुझे लगता है जो रिपील हो गए हैं वो फिर से लगने चाहिए। हो सकता है कंट्रोवर्शियल हो जाए, लेकिन मुझे लगता है किसानों के हितकारी लॉज वापस आने चाहिए और किसानों को खुद इसकी डिमांड करनी चाहिए, और ताकि हमारे किसान भी जैसे बाकी बाकी जगहों पे समृद्धि हो रही है, हमारे किसान की समृद्धि में कोई ब्रेक ना लगे। अब जैसे वन नेशन वन इलेक्शन, सारे ब्यूरोक्रेसी हो गए, सारे जो हमारे लीडर हो गए, हर दो दो तीन तीन महीने में इलेक्शन करते रहते हैं। तो देश के विकास में किसान जो है वो मेन हमारा एक पिलर ऑफ स्ट्रेंथ है। तो मैं चाहती हूँ कि वो खुद ऐसी अपील करें कि भाई हमारे जो थ्री लॉज जो हमसे जो सिर्फ और सिर्फ कुछ एक राज्यों में जो है उन्होंने उसको लेकर जो है आपत्ति जताई थी, मुझे लगता है कि उनको मैं हाथ जोड़ के उनको विनती करती हूँ कि सब किसानों के हित को ध्यान में रखकर जो है वो लॉज जो है वापस मांगे। तो किसान है।
तो कंगना रनौत के इस बयान से बिल्कुल साफ हो गया था कि BJP अब बुरी तरीके से फंस गई है और BJP को अब माफी मांगनी पड़ेगी। और मैं आपको आगे ये भी दिखाने वाला हूं, इस बयान को लेकर के भूपेंद्र सिंह हुड्डा उन्होंने कह दिया कि हमारी सरकार बनेगी तो एमएसपी की गारंटी कानून भी दिया जाएगा और उसके साथ-साथ हम शंभू बॉर्डर के रास्ते भी खोलेंगे। और शंभू बॉर्डर के रास्ते खोलने का मतलब यह है कि किसान दिल्ली जाएगा और किसान के दिल्ली जाने का मतलब यह है कि मोदी सरकार पर प्रेशर आएगा कि आप एमएसपी को गारंटी कानून बना करके दीजिए। अब जरा BJP का आज का बयान देखिए जिसमें गौरव भाटिया वो कह रहे हैं, BJP की तरफ से ऑफिशियल आधिकारिक प्रवक्ता, प्रवक्ता हैं, उनकी तरफ से बयान आया है। कंगना रनौत ने तीन कृषि कानूनों को लेकर जो कुछ कहा है यह उनका व्यक्तिगत है, पार्टी का इस बयान से कोई लेना देना नहीं है, हम उनके बयान का खंडन करते हैं। कंगना रनौत बोली कृषि कानून वापस लाओ, BJP ने पल्ला झाड़ा तो कहा यह मेरा निजी बयान है। और कंगना रनौत का अब ये खुद का आप ट्विटर हैंडल देखिए, उन्होंने बाकायदा इसको लेकर के एक ट्वीट किया है और वो ट्वीट करके जो है वो कंगना रनौत ने कहा है कि absolutely my views on farmer laws are personal and they do not present represent parties stand on the on those bill, thanks.
तो कंगना रनौत जो है वो कह रही है कि बिल्कुल वाकई एब्सोल्युटली जो मेरा बयान था, मेरे जो व्यूज थे, मेरे जो भाव थे किसान कानूनों को लेकर के, वो मेरे हैं। आप कौन हैं? आप क्या कृषि विशेषज्ञ हैं? आप कोई बहुत बड़ी किसान हैं? आप कृषि मंत्रालय चलाती हैं? आप क्या चलाती हैं? आपको बयान ये देने का जो है वो किसने अधिकार दे दिया? BJP को फिर पल्ला झाड़ना पड़ा है। दरअसल ये BJP ने पल्ला झाड़ा है या BJP की बहुत बड़ी मुसीबत बन गई कंगना रनौत? और वाकई ये कंगना रनौत जो है वो अब BJP की डुबियो लुटिया को पूरी तरह से डुबो रही है। कांग्रेस ने कल इसके बाद में अटैकिंग मोड दिखाया और कांग्रेस ने जो है वो इसको लेकर के कहा कि किसानों पर लादे गए तीन काले कानून वापस लाने चाहिए। BJP सांसद कंगना रनौत ने बात कही है। देश के साढ़े सात सौ से ज्यादा किसान शहीद हुए, तब जाकर के मोदी सरकार की नींद टूटी और ये काले कानून वापस हुए। अब BJP के सांसद फिर इन कानून की वापसी का प्लान बना रहे हैं। कांग्रेस किसानों के साथ है, इन काले कानूनों की वापसी अब कभी नहीं होगी, चाहे नरेंद्र मोदी और उनके सांसद जितना भी जोर लगा ले। हरियाणा कांग्रेस की तरफ से इसको लेकर के लिखा गया, हरियाणा कांग्रेस ने इस पर ट्वीट किया, किसानों पर लादे गए तीन काले कानून वापस लाने चाहिए। और जो बात कांग्रेस के हैंडल से कही गई थी वही हरियाणा कांग्रेस की तरफ से भी कही गई। तो BJP के ये एक तरीके से जो अभी सफाई आई है, इस सफाई पर क्या लोग यकीन करेंगे? इस सफाई पर क्या कंगना रनौत की क्रेडिबिलिटी वो फिर से वापस आ पाएगी? और एक बात मैंने आपको करीब करीब एक महीने डेढ़ महीने पहले कही थी कि कंगना रनौत हरियाणा के चुनाव में आपको नहीं दिखेंगी। मैंने कहा था कि वो हो सकता है कि वो रेवाड़ी महेंद्रगढ़ की तरफ कहीं पर दिख जाएं ना, या गुरुग्राम की तरफ कहीं दिख जाएं, लेकिन मुझे लग रहा है कि अब वो रेवाड़ी महेंद्रगढ़ भी नहीं दिखेंगी। मैंने कहा था कि जाट बेल्ट के अंदर या जहां पर बाकी का क्षेत्र है, दक्षिण हरियाणा को अगर आप छोड़ दें तो उसके अलावा कहीं कंगना रनौत की कोई रैली नहीं हो सकती है। लेकिन अब तो कंगना रनौत का ऐसा लगता है कि 11 दिन बचे हैं वोटिंग में, और 11 दिन में 11 सेकंड का कोई बयान नहीं आएगा, एकदम चूं चा चुप। और अब कंगना रनौत नहीं बोल पाएंगे, लेकिन कांग्रेस इस पर खुल करके बोल रही है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने क्या कहा वो जरा देखिए। भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो है वो कह रहे हैं, उनका बयान निकल करके सामने आया, उन्होंने कहा कि, कि कांग्रेस सरकार आने पर किसानों के लिए शंभू बॉर्डर को खोला जाएगा और एमएसपी की लीगल कानूनी गारंटी दी जाएगी। ये भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ से कहा गया है, वीडियो है बाकायदा, उन्होंने मंच से इस बात को कहा है कि एमएसपी की लीगल कानूनी गारंटी दी जाएगी। और दूसरा शंभू बॉर्डर, यानी वो बॉर्डर जहां पर शुभकर्ण को गोली मारी गई, खनौरी बॉर्डर पर गोली मारी गई, ये दोनों बॉर्डर वो खोले जाएंगे।
और ये दोनों बॉर्डर जब खोल दिए जाएंगे, हरियाणा में आम आदमी पार्टी की सरकार है, इधर हरियाणा में कांग्रेस की सरकार, माफ कीजिए, पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है, हरियाणा में कांग्रेस की सरकार हो जाएगी। तो फिर BJP के लिए मुश्किल ये होगी कि हरियाणा पंजाब का जो किसान है उसको आप दिल्ली आने से कैसे रोकेंगे। उसको फिर आप ज्यादा से ज्यादा यही कर सकते हैं कि टीकरी बॉर्डर, शंभू बॉर्डर, इस इलाके में हो सकता है कि आप BJP को, BJP जो है उन किसानों को रोक दे। लेकिन ये यहां पर भी दिल्ली के बॉर्डर पर भी किसानों का आना वो इस बात का पुख्ता सबूत है कि BJP के लिए गले की फांस बन जाएगा। भूपेंद्र हुड्डा क्या कह रहे हैं सुनिए।
प्रजातंत्र है, प्रजातंत्र में कैसे रोक सकते हैं? क्यों रास्ते रोके गए? जब किसान को क्यों रोका गया? प्रजातंत्र में ये है, सबका अधिकार है। बात सुनो, समस्या का समाधान करो। बगैर हाथ में कानून लिए उनके ऊपर लाठियां चलाई गई, सड़कों, सड़कें खोदी गई, कील लगाए गए, तो ये अप्रजातांत्रिक है। तो भाई हमारे तो हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनेगी तो मेरा प्रयास होगा सबसे पहले सिंघु बॉर्डर खोलेंगे ताकि आदमी कोई रुके। और किसानों को हरियाणा में जो है एमएसपी की लीगल गारंटी देंगे।
BJP की मुसीबत केवल कंगना रनौत नहीं है। कल एक ट्विटर हैंडल पर मैं देख रहा था, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, उनको भी लोग कह रहे थे कि ये भी BJP की एक नई कंगना रनौत है। मतलब एक ऐसा मुख्यमंत्री के बारे में, पूर्व मुख्यमंत्री के बारे में ऐसी बात नहीं कही जानी चाहिए, लेकिन उन्होंने कुछ बात ही ऐसी कह दी। कल आप ये तस्वीर देखिए जरा, आज तक चैनल पर एक प्रोग्राम हो रहा था पंचायत, और इसमें मनोहर लाल खट्टर मौजूद थे। मनोहर लाल खट्टर से चित्रा त्रिपाठी ने सवाल पूछा कि विनेश फोगाट अब कांग्रेस में आ गई है, आप लोगों के लिए कितनी मुसीबत होगी, कैसे करेंगे आप? मनोहर लाल खट्टर का जो जवाब आया, मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि ये विनेश फोगाट से हमें हमें कोई नुकसान नहीं होगा। और विनेश फोगाट का तो खेल हम, गेम हम उसी दिन समझ गए थे जिस दिन ये लोग जंतर मंतर पर बैठे थे। इन्होंने कहा, एक रिपोर्टर ने इनसे पूछा और एक रिपोर्टर से विनेश फोगाट ने कहा कि अगर मेरे साथ में ऐसा कुछ होता तो मैं उसको चीर देती। मुझे याद नहीं आता है कि विनेश फोगाट ने ऐसा कोई बयान दिया हो कि मैं चीर देती। विनेश फोगाट तो ये कहती रही है कि उस वक्त हमारे अंदर इतना हौसला नहीं था। और जाहिर सी बात है, गांव देहात से आप निकलते हैं, महिलाओं के लिए कितना देश के अंदर सेफ माहौल है या नहीं है वो आप सब जानते हैं, और ऐसे में एक महिला हिम्मत कम कर पाती है। लेकिन जो बयान विनेश फोगाट ने कभी नहीं दिया एक बहन बेटी के लिए, मनोहर लाल खट्टर इस बात को कह रहे हैं कि विनेश फोगाट के साथ तो कुछ हुआ ही नहीं, जबकि उसको लेकर के मैं बृजभूषण शरण सिंह विनेश फोगाट को लेकर के और बाकी अन्य महिला पहलवानों को लेकर के, उसके खिलाफ बाकायदा केस चल रहा है, कोर्ट में सुनवाई हो रही है। अगर कुछ भी नहीं है तो आपकी दिल्ली की पुलिस जो कि अमित शाह के अंडर आती है, कैसे जो है उन्होंने केस दर्ज कर लिया? तो बहुत सारे सवाल है। और ये विनेश फोगाट वाला मामला तो हरियाणा के अंदर बड़ा गर्म है। विनेश फोगाट और वैसे भी बहन बेटी का मामला हरियाणा में, बहन बेटी का मामला हो चाहे किसानी खेती का मामला हो, ये मुद्दे आप दबा नहीं सकते। मनोहर लाल खट्टर ने जो कुछ कहा और उससे भी बड़ा कंगना रनौत ने जो कुछ कहा, इसका चुनाव पर कितना असर पड़ेगा ये देखना होगा। बाकी आप बताइए कि आपको क्या लगता है, BJP इन बयानों से बैकफुट पर आ गई है या BJP को फायदा होगा? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।